रमजानों में बहुत रौनक देखी जाती है आईए हम रौनक भी दिखाएंगे आपको खास साथ साथ में हम आपको यहाँ पर इरा फाउंडेशन एंजियों की यहाँ पर नेहा हमारे साथ हैं यहाँ पर तक्रीबन हर रमजानों में इफ्तार डिस्रिब्यूट करती हैं आई और इस बारी पहला रमजान है तो हमने पूरी कोशिश करेंगे कि पहले दिन से स्टार्टिंग से और एंडिंग तक पूरे तीस रोजे दो होते हैं हम यहाँ पर लोगों के खुलवा पाएं जित्ती हम से हो सकती हमत हम कर रहे हैं और आगे उपर वाला हमें ताका दे तो हम करते हैं जी नाजरीन जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पर जाम मजजित में मुक्तलिफ रोग आते हैं और रमजान को रोजे रखते हैं और यहाँ पर इफ़तार करते हैं और इनके एंजियो की तरफ से यहाँ पर इफ़तार कराया जाता है तो इफ़तार में कुछ करें लिए नषी और हुं अगली बार हमारी कोशिशन रहेगी कि हम उन्व यह बनुडव बनेवा के माके लिए कर आ 시क्छा मड़ार वो का हम पिछली बार हमने लाग मस्शिद में हम करें तो महबते शर्मत आप जरूर लोगों को पौपलाई हां जी मिलकर बनेकी तयारी हो रही है घर से यह पूरा समान इतना लेकर आये तक रहा हैं कि चीलना उच्किल वह यह उज्टाने करें तो भी आप जाता है तो हम शील कर लेकर रहे हैं यहां से अपने घर से कटिंग हम यहां पर करेंगे बाकी लोगों के लिए मसाला बगेरा जो अगर इंकुछ चाहिए तो वो ले सकते हैं नहीं चाहिए तो वो बिना उसके भी ले सकते हैं यह तो बहुत ही खित्मते खल्क कर रहे हैं आपके रोज आपने दारें को रोजा इफ़तार करा रहे हैं और मुझे यह बताईए कि अब प्रूट चाट पे पपीता ही इंप्लूट करें अर्ट कि लाउ पूट करेंगे हम तर्बूज है केले हैं पपीता है और खजूर हैं खीरे हैं और सब कुछ है और चाठी अप्डोगों देख बिल्कल बिल्कल एंजियो और क्या अजियो जो है हमारे हमने जिनका खाना पीना और उनकी पढ़ाई का खर्चा हम सब उठाते हैं बाकि जितने वी लोग होते हैं जो हमारे उस जुग्यों में नहीं आते हैं जाबे वह जो बच्चे रहते हैं उनके अलावा काफी सारी फैमिली इसी हैं जिनको राशन की ज़रत पड़ती है कभी सबजी क मुझे उसे जोड़त पड़ती है में वोमेंस को और बॉमेंस की और बी ब्रॉब्लम में जैसे कभी किसी के साथ कुछ हो जाता है तो हम पूरी कोशिश करते हैं महाँ के लिए मौजूद हो और बात करें हम राइंधियों की तो राह इंधियों को दो साल हुए आभी बने पुरे अपने पुरे दिल से निभाऊंगी। पूरे इनफेक्ट ये रमजान उनके ही नहीं। रोज़े हमारे भी हैं। तो हम जितना हमसे हो सकेगा हम दिखाएंगे कि अभी भी नफरत उस तरह से नहीं फैली हैं। महपत बाकी है। और महपत जिन्दा रहेगी नाजरीन तो आप देख रहे थे यह रा एंजियों की नेहा है और यहां पर इफ्तार डिस्ट्रिब्यूट करेंगी अब कुछी चन्द मिन्टों में यहां पर इफ्तार होने वाला है और नाजरीन जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे आसपास यहां बारी दादात में लोग अपने घरों से इफ्तार लेकर आए हैं और इफ्तार करने के लिए यहां पर फैमिलीज मौजूद हैं और रोज बर रोज जाममजद की रौनक इसी तरह रहती है यहां पर रोज रौनक लगती है रमजान में और इफ्तार की जाने पुरानी दिल्ल कि इस एतिहासिक मज़ित की गुंजाईश तक्रीवन 25,000 की है और इफ्तार के वक्त में यहां पैर रखने की भी जगा नहीं होती